बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हम पढ़ रहे हैं फ्रा। फ्रा की सेटलमेंट की हम बात कर रहे थे। हमने कहा कि हमने एक रेट पे लॉक कर लिया तो अब हमें रेट बढ़ जाए कम हो जाए, we will be locked on that rate. If you can recall, we locked at a rate that was, हम थोड़े फैक्ट्स को रिवाइज करते हैं फॉर योर, तो यू कैन सी कि हमने कहा था कि हम पॉइंट नाइन फाइव के फ्रा में लॉक कर रहे हैं और ये वन एटी डेज का है। वन एटी डेज सिक्स मंथ से रिलेट करते हैं, वन और टू डेज का डिफरेंस आता है जब हम कैलेंडर डेट्स पे जाते हैं। तो we have this data which we did in the previous illustration. हमने बात की थी कि हम अब यहाँ पे लॉक कर लेते हैं। तो अब हम देखते हैं कि इसकी सेटलमेंट कैसे होगी कि once we reach the settlement time how it's going to relate. On fixing date, यानी कि जब वेटिंग पीरियड ख़त्म हो गया है तो सिक्स मंथ लाइबर है वन पॉइंट टू सिक्स। इसका मतलब है हमारा फियर ठीक था कि इंटरेस्ट रेट ने बढ़ जाना है। तो और हमने क्या किया है, हमने अपने आप को लॉक कर दिया था पॉइंट नाइन फाइव पे। अब इसकी सेटलमेंट कैसे होगी, ये दो कॉन्ट्रैक्ट सेपरेटली मूव करेंगे। जब हम बैंक से लोन लेंगे, इस वक्त अगर वन पॉइंट टू है तो बैंक हमें वन पॉइंट टू पे ही लोन देगा, लेकिन जहाँ पे हमने फ्रा किया होगा वो फ्रा से हमें कुछ पैसे आ जाएंगे। तो बैंक को हम थोड़े ज़्यादा दे रहे होंगे लेकिन फ्रा से हमें कुछ पैसे आ जाएंगे, तो net effectively we will reach our rate of point nine five. तो ये कैसे कैलकुलेट होता है, we saw the formula, let's see with the figure. तो इंटरेस्ट रेट डिफरेंशियल कितना है, one point two six minus point nine five, जिस पे हमने अपने आप को लॉक किया था, और ये पीरियड है वन एटी टू डेज का times the notional amount, तो इट इज़ वन फाइव फाइव फाइव। ये अमाउंट हमें हमारे मुताबिक इंटरेस्ट रेट, क्योंकि हम वी वर फियरिंग कि इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएगा, एक्चुअली बढ़ भी गया, we locked at point nine five, तो ये हमें अमाउंट मिल जाएगी। बैंक से जब हम लोन लेंगे वो थोड़ा महंगा मिलेगा, लेकिन इस रेट को जब उसमें हम अफेक्टिवली बिल्ड इन करेंगे कि हमें कुछ पैसे वहाँ से मिल गए हैं और इंटरेस्ट पेमेंट ज़्यादा की, तो हमारा नेट लॉक इन रेट जो होगा वो पॉइंट नाइन फाइव ही होगा। तो ये this is the beauty of FRA कि इंटरेस्ट रेट कहीं पे भी चला जाए, पॉइंट एट नाइन से अगर टू पे भी चला जाएगा, हम फिर भी पॉइंट नाइन फाइव ही पे कर रहे होंगे इफेक्टिवली, क्योंकि हमने फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट किया है। तो that is the main benefit of entering into this. Different between FRA and futures. Futures की हम बात डिफरेंट टॉपिक में कर रहे हैं, बट इसमें अब थोड़ा सा रिलेशन, क्योंकि काम दोनों का सिमिलर हो रहा है तो it seems a bit similar, but there are few distinctions as well which we need to learn. क्योंकि काम सिमिलर है, इंटरेस्ट रेट को सेफ गार्ड करना ही दोनों का मकसद था, but how it's different that we need to discuss. FRA are not traded on organized exchange but over the counter. जो फ्यूचर्स हैं वो एक्सचेंज में ट्रेड हो रहे होते हैं फॉर्मली, फ्रा एक्सचेंज में ट्रेड नहीं हो रहे होते, over the counter buying selling इसमें हो रही होती है।
Although FRA have had fairly standardized contract provision, they are not fully standardized. Future contract जो होते हैं वो बहुत स्टैंडर्डाइज होते हैं, इतनी कॉन्ट्रैक्ट साइज होगा, इतनी अमाउंट होगी, और फ्यूचर में आप you can recall वहाँ पे जाके डिटेल से पढ़ेंगे भी फ्यूचर सेक्शन में क्या है। बट फ्रा में स्टैंडर्डाइजेशन थोड़ी सी है, लेकिन इतने स्टैंडर्ड नहीं है। When entering to FRA, both parties to the contract entail credit risk, क्योंकि जब दो पार्टीज के दरमियान एग्रीमेंट होगा तो काउंटर पार्टी रिस्क आएगा, यानी कि डिफ़ॉल्ट का रिस्क होगा, जो कि फ्यूचर्स में एज सच वो नहीं होता, क्योंकि फ्यूचर में आपकी दूसरी पार्टी एक्सचेंज होती है। फ्यूचर उसमें ये क्रेडिट एक्सपोजर जो है वो नहीं ले रहे होते। FRA have the advantage that they can be traded on any maturity. ये इसमें एडवांटेज है कि आप अभी जैसे हमने कहा था टू इंटू नाइन भी है, थ्री इंटू नाइन भी है, सिक्स इंटू ट्वेल्व भी है, तो it can it can be in any denomination. Future की स्टैंडर्डाइज्ड होंगी। The buyer of FRA benefit from rising interest rates, बढ़ेंगे तो उनको फ़ायदा होगा। इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में डिफरेंस उल्टा होता है।